Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे एक बार फिर से बहुत ज़्यादा स्वागत है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे iPhone 13 पे 17.3 के टॉप 5 न्यू लेटेस्ट फीचर्स के बारे में, जिनके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। अगर आप सभी ने अभी तक अपने डिवाइस को अपडेट नहीं किया 17.3 के लेटेस्ट अपडेट पे, तो मस्ट है कि अपडेट ज़रूर कर लें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। बहुत से बग्स एप्पल ने फिक्स करे हैं और साथ में बहुत से नए नए फीचर्स भी इंक्लूड करे हैं। उनके बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं iPhone 13 के ऊपर। सो बिना किसी देरी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके लॉक स्क्रीन पे आप देख सकते हो ड्यूल क्लॉक्स आप इनेबल कर पाओगे इजीली। बस यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करो, कस्टमाइज़ के ऊपर टैप करो और यहाँ पर आपको क्लॉक की widget के ऊपर टैप करना है। यहाँ पर आपको वर्ल्ड क्लॉक और सिटी क्लॉक देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पर आपको टैप करना है सिटी क्लॉक के ऊपर। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर कुपर्टिनो सिटी देखने को मिलता है, बट यहाँ पर आपको कुपर्टिनो के ऊपर टैप करना है और जो भी सिटी आपने ऐड करनी है आपको वहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैंने यूएसए की सिटी एक्टन को यहाँ से ऐड करा है एज ए ड्यूल क्लॉक, और यहाँ पर कनाडा की जो सिटी है एडमोंटन, वो भी मैंने यहाँ पर ऐड कर रखी है, और टॉप के ऊपर इंडिया का टाइम जोन चल रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप ड्यूल क्लॉक्स को इनेबल कर सकते हो 17.3 के नए स्टेबल अपडेट में अपने iPhone 13 सीरीज़ के ऊपर। सेकेंडली, आपको स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का एक बिल्कुल नया लेटेस्ट फीचर एप्पल ने ऐड ऑन करा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है, जो कि आपके डिवाइस को काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है। इसको इनेबल करने के लिए सबसे पहले सेटिंग्स में जाओ और यहाँ पर आपको फेस आईडी एंड पासवर्ड के ऊपर टैप करना है, अपने पासकोड को एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन। तो यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन करोगे तो आपकी फेस आईडी यूज़ करेगा। जो अगर बाई चांस आपका जो डिवाइस है वो कहीं गुम हो जाता है या कहीं आप भूल जाते हो, अगर पीछे से कोई भी उसका पासकोड अनलॉक करता है आपके डिवाइस का, तो यहाँ से वो आपके लॉक स्क्रीन का पासकोड जो है वो चेंज नहीं कर सकता और ना ही किसी और पासकोड को चेंज कर सकता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर चेंज पासकोड के ऊपर टैप करता हूँ, यहाँ पर ये फेस आईडी को यूज़ करता है। पहले फेस आईडी यूज़ नहीं होती थी, डायरेक्टली आपका पासकोड एंटर करना होता था पुराने वाला, और नए वाला पासकोड आप सेट कर सकते थे। अब यहाँ पर आपको फेस आईडी का ऑप्शन ऐड ऑन कर दिया गया है और यहाँ से अगर वो पर्सन यहाँ से सिक्योरिटी डिले को स्टार्ट करता है तो वन आवर का सिक्योरिटी डिले उसे लेना पड़ेगा, उसके बाद ही फिर वो कुछ चेंजेस वगैरह कर सकता है। इसीलिए ये स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है 17.3 के नए अपडेट में।
उसके बाद नए फीचर्स आए हैं नए वॉलपेपर्स में, तो यहाँ पर आपको प्लस के बटन पे टैप करना है। यूनिटी ब्लूम के नए फाइव वॉलपेपर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अलग अलग कलर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो सबसे बेहतरीन बात यह है इन वॉलपेपर्स की, तो हर बार ये फ्लावर्स जो हैं वो चेंज होकर मिलते हैं। आप देख सकते हो पहले ये वाला फ्लावर यहाँ पर था, अब सेंटर में हो चुका है। अब मैं फिर से स्वाइप अप करूँगा, स्वाइप डाउन करूँगा और ये फ्लावर यहाँ पर आ चुका है। तो एक कूल सी एनिमेशन भी ये आपको प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद सेटिंग्स को ओपन करो और जनरल पे जाओ और यहाँ पर आपको एयर प्ले एंड हैंड ऑफ में एक नया एयर प्ले रिसीवर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है, आपको यहाँ से इसे ऑन करना है। इसका काम क्या है, अगर आप किसी होटल्स वगैरह में ट्रैवल करते रहते हो, जाते रहते हो, तो वहाँ पर अगर उनके पास नई टेक्नोलॉजी के टीवी होंगे तो आप उनके टीवी वगैरह को कनेक्ट कर सकते हो। सिंपली एक क्यूआर कोड को स्कैन करके, कुछ इस तरीके का क्यूआर कोड होने वाला है, तो आप उनको डायरेक्टली स्कैन करके कनेक्ट कर सकोगे अपने iPhone के साथ। उसके बाद आपको यहाँ पर आपके जनरल में देखने को मिलेगा एप्पल केयर एंड वारंटी का ऑप्शन, जहाँ से आप अपने एप्पल प्रोडक्ट्स की वारंटी को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ से आप देख सकते हो ये सारे के सारे एप्पल प्रोडक्ट्स हैं, इनकी वारंटी जो है कईयों की एक्सपायर है और कईयों की पड़ी हुई है। जैसे कि आईपैड की वारंटी अभी पड़ी हुई है, बाकी सारे प्रोडक्ट्स की वारंटी एक्सपायर हो चुकी है। तो उसके बाद आपको म्यूज़िक ऐप में कुछ नए फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ पर कोई भी म्यूज़िक प्ले करते हो, यहाँ पर आपको स्टार का बटन देखने को मिलता है। स्टार के बटन के ऊपर टैप करोगे तो आपका ये जो म्यूज़िक है वो आपके फेवरेट्स में ऐड हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको इमोजीज़ के साथ रिएक्शन करने के लिए भी एक ऑप्शन ऐड ऑन करी गई है। यहाँ पर आपको रिएक्शंस देखने को मिल जाते हैं, जो भी इमोजीज़ आप सेंड करना चाहते हो इस म्यूज़िक के ऊपर यहाँ पर रिएक्शन की तरह यूज़ करना चाहते हो। तो ये कुछ Top New Features आपको iPhone 13 के ऊपर 17.3 के नए अपडेट में देखने को मिलते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So thanks for watching.